दोस्तों, अभी के वक्त में एंजल फ़िश एक बहुत ही पॉपुलर फ़िश है और ये फ़िश अभी मार्केट में बहुत ज़्यादा डिमांड पे है। यानी कि अभी बहुत सारे जो हॉबिस्ट है, वो सारे भी लोग अभी एंजल फ़िश बहुत ज़्यादा ख़रीद रहे हैं। तो अगर आप एंजल फ़िश को ब्रीड करके सेल करोगे तो बहुत अच्छा मुनाफा आप कमा सकते हो। मगर ब्रीड करने से पहले आपको जानना पड़ेगा कि कौन सा मछली मेल है और कौन सा मछली फीमेल, वरना आप ब्रीड नहीं कर पाओगे। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि किस तरह से आप एंजल फ़िश में मेल और फीमेल को पहचान सकते हो और मैं अपना जो एंजल फ़िश का पूरा सेटअप है वो भी आपको मैं वीडियो में आगे दिखाऊंगा। तो चलिए बिना वक्त गंवाए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, किसी भी मछली में हो, चाहे वो एंजल फ़िश में हो, चाहे वो किसी भी मछली में हो, बेटा फ़िश, गोल्ड फ़िश या फिर कार वगैरह किसी भी मछली में हो, तो वो मछली का एक उम्र होता है जिसके बाद उसका मेल और फीमेल को पहचाना जा सकता है। क्योंकि एकदम छोटे मछली का आप बता नहीं सकते कि कौन सा मेल है और कौन सा फीमेल है, क्योंकि उस वक्त उसका जो पूरा फिन है, पूरा जो बॉडी का शेप, बॉडी का कलर है, वो उतना डेवलप नहीं होता है कि वो देख के बता सको कि वो मेल है, वो फीमेल है। तो उसके लिए मछली को थोड़ा टाइम देना पड़ता है उसे बड़ा होने के लिए, और उसे अच्छे से खाना वगैरह खिलाना पड़ता है ताकि वो अच्छे से डेवलप हो सके, अच्छे से बड़ा हो सके। उसके बाद ही आप समझ पाओगे कि ये मछली मेल है और ये मछली फीमेल है। तो सभी मछली में एक अलग अलग डेट होता है, जैसे कि मॉली फ़िश में दो तीन महीने का मॉली फ़िश या फिर गप्पी फिशेज में भी तीन महीने का गप्पी फ़िश बता सकते हो कि कौन सा मेल है, कौन सा फीमेल है। ऐसे ही एंजल फ़िश में मिनिमम से मिनिमम आपको छः महीना वेट करना ही पड़ेगा। छः महीने तो मैं कम बोल रहा हूँ, आठ महीने का एक एंजल फ़िश आप श्योर बता सकते हो कि यह मेल है या फीमेल है। छः महीने से लेकर आठ महीने तक आपको वेट करना ही पड़ेगा। अगर आपको पूरा कॉन्फर्म चाहिए कि ये मेल है या फीमेल है तो आपको मिनिमम आठ महीने आपको वेट करना ही पड़ेगा। आठ महीने के बाद ही आप पूरा श्योर होकर बता पाओगे कि वो फ़िश मेल है और वो फ़िश फीमेल है। तीन तरह से आप मेल फीमेल को पहचान सकते हो और मैं वीडियो के एंड में आपको बताऊंगा किस तरह से आप बिना मेल फीमेल को पहचाने ही एक पेयर को सेटअप कर सकते हो। उसके लिए वीडियो में बने रहिए। तो वो तीन पॉइंट आपको मैं पॉइंट वाइज बताता चलता हूँ, ठीक है। तो इसमें जो पहला पॉइंट आता है वो है हेड। आप लोग फ्लावर हॉर्न में हेड देखे होंगे, जिन लोगों को फ्लावर हॉर्न के बारे में नहीं पता वो मैं आपको दिखा देता हूँ। फ्लावर हॉर्न में मेल का ऐसे हेड होता है और फीमेल का ऐसे हेड पूरा डाउन होता है, ठीक है। तो एंजल फिशेस में भी ऐसा ही है, मगर एंजल फिश में क्या है कि मेल का हेड इतना ज़्यादा नहीं होता है, थोड़ा सा कम होता है, ठीक है, मतलब थोड़ा सा उठा हुआ होता है, एक ढाल जैसा होता है। और फीमेल का जो है वो पूरा बैठा हुआ होता है। अगर आप ध्यान से किसी आठ महीने का ऊपर का एंजल फिश को देखोगे, जो अच्छे से खाया पिया है और अच्छे से बड़ा हुआ है, वो एंजल फिश को देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि उसका जो मेल का हेड है एंजल फ़िश में वो थोड़ा सा ढाल जैसा उबड़ा हुआ होता है और फीमेल का जो है वो पूरा निचला हुआ होता है, मतलब एकदम पूरा स्ट्रेट होता है या फिर अंदर की तरफ मुड़ा हुआ भी हो सकता है। तो ऐसे ही आपको पहचान सकते हो मेल फीमेल। तो ये तो गया पहला पॉइंट। अब दूसरा जो पॉइंट है वो है कलर। कलर भी देख के आप पहचान सकते हो कि किस तरह से मेल है और किस तरह से फीमेल है। मगर कलर को देख के बहुत जो लोग ब्रीडर है, जो लोग एंजल फ़िश बहुत सालों से पाल रहे हैं, वो लोग ही बता सकते हो कि ये मेल है ये फीमेल है, क्योंकि कलर एकदम मतलब ना के बराबर डिफरेंस होता है, मगर मेल का कलर थोड़ा सा इन्हेंस होता है फीमेल से। किसी भी मछली में हो, चाहे वो बेटा फिश तो आप लोग जानते ही हो मेल का कलर कैसा होता है, वैसे ही एंजल फ़िश का थोड़ा सा उन्नीस बीस का फ़र्क होता है। जो लोग बहुत सालों से एंजल फ़िश ब्रीड करता आया है या फिर एंजल फ़िश पालता आया है वो अच्छे से देख के बता सकते हैं, मगर जो हॉबिस्ट है, जो एक साल से दो साल से एंजल फ़िश पाल रहा है वो शायद से नहीं बता सकता है। तो मेरा रिकमेंड होगा कि आप कलर देख के एंजल फ़िश का मेल फीमेल जज मत करो, तो मेरा रिकमेंड यही होगा। अब तीसरे पॉइंट के ओर बढ़ते हैं। तीसरे पॉइंट जो है वो है साइज़। हमेशा एंजल फ़िश में मेल का साइज़ सबसे बड़ा होता है और फीमेल का साइज़ थोड़ा सा कम होता है, ठीक है। तो साइज़ देख के भी आप लोग समझ सकते हो कि कौन सा मेल है और कौन सा फीमेल है। मगर इसमें भी एक माइनस पॉइंट है कि आप कभी कभार होता है कि फीमेल जो है वो ज़्यादा खाना वगैरह खाता है तो फीमेल अच्छे से बड़ा हो जाता है और मेल को अच्छे से खाना वगैरह ना मिले तो मेल छोटा रह जाता है। तो, तो साइज़ देख के भी आप लोग समझ नहीं पाओगे, कुछ लोग शायद समझ पाएगा, कुछ लोग गलत भी समझ सकते हो। तो वीडियो में मैं आगे बताऊंगा किस तरह से मेल फीमेल को बिना पहचाने आप लोग एक एक पेयर उठा सकते हो टैंक से। तो उससे पहले एक और पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ, बेली देख के भी आप लोग समझ सकते हो। बेली यानी कि पेट, फीमेल का जो पेट है वो अगर अंडों से भरा हुआ होगा तो वो मोटा होगा और मेल का जो है वो पतला सा होगा। तो बेली देख के आप लोग बता सकते हो, अगर फीमेल के पेट में अंडा आ चुका है तो ही आप बता सकते हो, अंडा आने से पहले आप बता नहीं सकते। अब तक मैंने आपको जो भी पॉइंट बोला है वो सभी पॉइंट जो है वो एक ब्रीडर लोग या फिर जो एंजल फ़िश बहुत सालों से पालता आया है वो ही बता सकता है, ठीक है। तो मैं आपको एक सिंपल सा ट्रिक बताता हूँ जिस तरह से आप एंजल फ़िश का मेल और फीमेल अच्छे से समझ पाओगे। आपको पहले क्या करना है कि एक टैंक में आपको बहुत सारे एंजल फ़िश ले लेना है। मिनिमम आपको 10 से 15 एंजल फ़िश को ख़रीदना है एक शॉप से, और जिस शॉप से आप ख़रीद रहे हो कोशिश करना कि वो शॉप वो एक अच्छा सा ही शॉप हो, क्योंकि बहुत सारे शॉपकीपर होता है कि वो जो गलत एंजल फ़िश भी दे देता है, आपको मार्बल वेल बोल के ब्लैक गोस्ट दे देगा या फिर प्लेटिनम एंजल दे देगा। तो बहुत सारे एंजल फ़िश का वैरायटी होता है, उसका प्राइस का भी थोड़ा ऊपर नीचे होता है। तो आपको दुकानदार आपको बहुत सारे एंजल फ़िश एक साथ मिक्स करके दे सकता है, तो उनमें पेयर ढूंढना बहुत मुश्किल हो सकता है। तो आप लोग एक ट्रस्टेड फिश शॉप से ही मछली खरीदना। मैं बोलूँगा कि एक ब्रीडर से मछली ले लो, दस से पंद्रह एक पूरा झुंड मछली का खरीद लो। खरीदने के बाद आपको क्या करना है कि घर में लाओ, घर में ला के उसे अच्छे से खिलाओ, अच्छे से लाइव फूड वगैरह खिलाओ, ठीक है। क्योंकि लाइव फूड से मछली का ग्रोथ मैं हमेशा बताया हूँ कि लाइव फूड से मछली का ग्रोथ बहुत अच्छा होता है। तो लाइव फूड वगैरह आप खिलाओगे अच्छे से तो आप तो दो चार महीने मछली को अपने पास रखो। समझ लीजिए वो ब्रीडर के पास मछली पाँच महीने तक रहा है, उस मछली का साइज चार इंच तक हो चुका है। अब घर में लाए, वो मछली धीरे धीरे बड़ा हो रहा है, तीन महीने तक आपके पास रहा, तो उस मछली का उम्र क्या हुआ, टोटल आठ महीने। आठ महीने के बाद आपको समझने की ज़रूरत नहीं है कि कौन सा मेल और कौन सा फीमेल है। जैसे कि आप लोगों के पास दस से पंद्रह एंजल फिश है तो वो अपने आप ही अपना जो लाइफ पार्टनर है वो ढूंढ लेगा। जैसे कि आजकल के लड़का लड़की लोग होता है कि एक दूसरे का लाइफ पार्टनर ढूंढ लेता है। अरे मैं ये के साथ क्या बोल रहा हूँ, मतलब एंजल फिश भी ऐसा ही ढूंढ लेता है एक दूसरे का लाइफ पार्टनर, ठीक है। तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आप पहचानोगे कैसे कि दो एंजल फिश का प्यार बन चुका है। तो आपको पहचानने के लिए सबसे पहले मैं एक बात बताता हूँ कि आपको हाइडिंग प्लेस देना है, ठीक है। और दो चार ऐसे हाइडिंग प्लेस देना है जहाँ पे दो तीन मछली एक साथ छुप सके। तो आप देखोगे दो दो एंजल फिश हमेशा एक एक कोने पे रहेगा। आपके पास अगर दस से पंद्रह पीस एंजल फिश हो ना, तो आप लोग देखोगे ना हमेशा दो दो एंजल फिश एक एक कोने में रहेगा, एक एक कोना पकड़ लेगा अपना अपना, एक एक पेयर का एक एक कोना पकड़ लेगा। आपके पास अगर दस से पंद्रह एंजल फिश एक साथ रखोगे ना तो उसमें से करीब दो चार पेयर आपको मिल जाएगा, ठीक है। मैं दो चार पेयर बोल रहा हूँ, आपको उससे ज़्यादा भी पेयर मिल सकता है। लाइक अगर अगर आप समझ लीजिए पंद्रह एंजल फिश रखे हो तो आपको करीब आठ पेयर भी मिल सकता है। अगर आपका लक अच्छा रहा तो आठ एंजल फिश पेयर में बन सकता है, यानी कि आठ और आठ सोलह, तो आपको बीस एंजल फिश अगर रखोगे तो मिनिमम आपको आठ पेयर मिल जाएगा। सभी एंजल फिश पेयर नहीं बनाता है, कुछ कुछ एंजल फिश जो है वो अकेले रहना भी पसंद करता है, उसका भी अपना अपना मूड होता है। तो मिनिमम क्राइटेरिया है कि आपको दस से पंद्रह पीस एंजल फिश लाना ही है, ठीक है। दस एंजल फिश रखोगे तो भी चलेगा, मिनिमम आपको पंद्रह पीस एंजल रखोगे तो आपको चार पाँच पेयर में आपको आसानी से मिल जाएगा। अगर आप एक ब्रीडिंग करना चाहते हो, ब्रीडिंग करके आप मुनाफा कमाना चाहते हो, उसके लिए मैं बोल रहा हूँ। तो आप समझ लीजिए पंद्रह एंजल फिश लाए और ऐसे खिला पिला के रखा तो वो एंजल फिश अपना अपना एक एक पेयर बना लेगा, ठीक है। आप समझ जाओगे कि दो एंजल फिश हमेशा एक कोने में रहेगा और कोई दूसरे एंजल फिश को पास में आने नहीं देगा। पास में आएगा तो दूसरे को काटेगा, भगा देगा। तो समझ जाना कि वो दो मछली प्यार है। तो और जब आप देखोगे कि आपका एंजल फिश जो है वो प्यार बना चुका है तो आपका काम है कि एक सेपरेट टैंक में एक एक प्यार को रख देना। आप लोग दो फीट बाई दो फीट का टैंक में भी रख सकते हो। मेरा रिकमेंड होगा अगर आप जल्दी से जल्दी ब्रीडिंग करवाना चाहते हो तो एक तीन फीट बाई दो फीट का टैंक रखना, उसमें एक फीट का पानी रखना, यानी कि एक फीट गहराई वाला पानी रखना। टैंक का साइज़ होगा तीन फीट और चौड़ाई में होगा दो फीट, ठीक है। तो इस इस साइज़ के एक टैंक में अगर मछली को रखोगे तो मछली जो है वो हर पाँच दिन में अंडा देगा। अगर आप अच्छे से खाना वाना खिलाओगे इस साइज़ के टैंक में रख के तो मछली जो है वो हर पाँच दिन बाद बाद अंडा देगा। खाने में आपको tubifex worm, daphnia, blood worm ये सब खिलाना है ताकि आपके एंजल फ़िश जल्दी जल्दी अंडे दे। और इससे क्या होगा कि एंजल फ़िश का शरीर का कोई नुकसान नहीं होगा। बहुत से लोग क्या करते हैं कि मेल फीमेल को छोड़ के रख देता है, अच्छे से खाना नहीं देता है, वो लोग अंडे देते देते धीरे धीरे दुबला पतला हो जाता है, मछली मर जाता है। और आपका ये ब्रीडिंग मछली का अगर मर जाए और आपका ये ब्रूडर स्टॉक अगर मर गया ना तो आपको बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है, क्योंकि एक पेयर से आप हर महीने करीब चार हज़ार एंजल फ़िश ले सकते हो, ठीक है। क्योंकि एक पेयर अगर एक बार अंडा डालता है ना तो वो करीब पाँच सौ से सात सौ तक अंडे डालेगा। अगर आपका पेयर जो है वो बड़ा साइज़ का है, पुराना पेयर है तो सात सौ तक वो अंडे डाल सकता है। और हर पाँच से सात दिन में अगर अंडा डालेगा तो आप समझ सकते हो कि कितना ज़्यादा बच्चे आप लोग एक महीने में उससे ले सकते हो। तो इसमें प्रॉफिट बहुत ज़्यादा है। आप मेरा सेटअप देख सकते हो, इस तरह से मैंने सेटअप बनाया है। और जिस फार्म से मैंने एंजल फ़िश लाया है वो फार्म का भी एक वीडियो आने वाला है। आप लोग वो वाला वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, ठीक है। तो आपको मैं जो बोल रहा था कि एंजल फ़िश का मेल फीमेल पहचानना कैसे है वो तो मैंने पूरा समझा दिया, और बिना मेल फीमेल पहचाने भी आप कैसे एक पेयर को उठा सकते हो वो भी मैंने बता दिया। मगर एक और आपके लिए सरप्राइज़ है कि आप एंजल फ़िश के कॉलोनी में भी ब्रीडिंग कर सकते हो, ठीक है। जहाँ से मैंने एंजल फ़िश ख़रीदा है ना, वहाँ पे मैंने देखा शायद पूरे इंडिया में ऐसा पहली बार कोई कर रहा है कि एंजल फ़िश का कॉलोनी में ब्रीडिंग करवा रहा है। लाइक सिगलेट मछली का आप लोग देखे होंगे कि वो लोग अपने मुंह में अंडा रखता है तो बहुत सारा जो ब्रीडर लोग है वो एक टैंक में दस बीस सिगलेट फ़िश या फिर पचास सिगलेट फ़िश रख देता है। लाइक बनाना चिकलेट या फिर फाइव बैंड चिकलेट होता है ना, वो सभी क्या करता है अंडे देने के बाद मुंह में अंडा रख लेता है। तो सिगलेट फ़िश के जैसा ही वो लोग एंजल फ़िश में कर रहा है, मगर एंजल फ़िश में आप लोग देख सकते हो वो चारों तरफ टाइल देके रखा है, ठीक है। एक एक पेयर जो बन रहा है यहाँ पे बहुत सारा एंजल फ़िश छोड़ा हुआ है, तो वो पेयर उस टाइल के ऊपर अंडा दे रहा है और वो टाइल ये ब्रीडर उठा के दूसरे टैंक में रख रहा है। उसे उस टैंक में वो लोग मिथेनॉल ब्लू एडिएशन या एडिएशन यानी कि हवा का जो बबल स्टोन होता है ना वो, तो वो दे रहा है, उससे अंडे जो है वो फर्टिलाइज हो रहा है। तो एंजल फ़िश के ब्रीडिंग के ऊपर भी एक डिटेल में वीडियो आएगा, वो वाला वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकॉन आएगा उसे भी प्रेस कर लेना, ताकि मैं जब भी वो ब्रीडिंग का वीडियो डालूँ ना तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। और दोस्तों अगर आपको एंजल फ़िश चाहिए, ब्रूडर स्टॉक चाहिए, यानी कि ब्रीडिंग का मछली चाहिए एंजल फ़िश, मैं मेल फीमेल कॉन्फर्म करके आपको सेल करता हूँ, तो वो चाहिए तो वो भी मुझसे ले सकते हो। अगर आपको बच्चा चाहिए छोटा साइज़ का एंजल फ़िश, वो भी आप लोग ले सकते हो, ठीक है। मुझसे मेरा नंबर आपको मेरे चैनल के बैनर पे मिल जाएगा।
तो आप लोग मेरे से कांटेक्ट कर लेना और जो लोग एंजल फ़िश का इसे ख़रीद के लाए हो वो भी मेरे से फ़ोन करके एंजल फ़िश के बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हो, ठीक है। मेरे को आपका जो मछली है उसका वीडियो मेरे को सेंड कर देना, मैं वो भी बता दूंगा कि कौन सा मेल है कौन सा फीमेल है। तो ग्राउंड लेवल पे जाके मैं आप लोगों का हेल्प करने की कोशिश कर रहा हूँ। ग्राउंड लेवल से मेरा मतलब है कि आप लोगों से मैं सीधा कांटेक्ट करके आप लोगों को फेस टू फेस हेल्प करने की कोशिश कर रहा हूँ। ऐसा कोई भी नहीं करता है दोस्तों, ऐसे खुद का कोई फ़ायदे के बिना आप लोग को, को मैं हेल्प कर रहा हूँ। तो आप लोग मेरे को सिर्फ सब्सक्राइब कर लो, यही मेरा विनती है आपसे। आप लोग मेरे को सब्सक्राइब करोगे तो आप लोगों का ही फ़ायदा है, इसमें मुझसे ज़्यादा आप लोगों को ही फ़ायदा है। तो जिन लोगों को सब बात समझ में आए वो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और जो लोग मेरे चैनल को पहले सब्सक्राइब कर चुके हैं वो लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत थैंक यू. तो फिलहाल वीडियो में इतना ही था, देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक be safe from corona virus. Corona फिर से बढ़ रहा है, अभी न्यूज़ चैनल में दिखाया था, तो मास्क पहन के रखना और अपना अपना वैक्सीनेशन ले लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।